हेलो एवरीवन, मैं प्रकाश और वाराणसी से आप सभी लोगों का elearningwithdurgesh में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। एक बार सभी लोग कंफर्म कराना, ऑडियो वीडियो क्लियर जा रहा है। <clears throat> ओम गजाननं भूतगणादिसेवितं कपित्थजम्बूफलचारुभक्षणम् उमासुतं शोकविनाशकारकं नमामि विघ्नेश्वरपादपङ्कजम्। या कुन्देन्दुतुषारहार धवला या शुभ्रवस्त्रावृता या वीणावरदण्डमण्डितकरा या श्वेतपद्मासना या ब्रह्माच्युतशङ्करः प्रभृतिभिर्देवैः सदा वन्दिता सा मां पातु सरस्वती भगवती निःशेषजाड्यापहा। शुक्लां ब्रह्मविचारसार परमां माद्यं जगद्व्यापिनीं वीणापुस्तकधारिणीम् अवैद्यां जाड्यान्धकारापहां हस्ते स्फाटिकमालिकां विदधतीं पद्मासने संस्थितां वन्दे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिप्रदां शारदां। वन्दे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिप्रदां शारदां। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणीं विद्यारंभं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। विद्यारंभं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। सभी लोगों को नमस्कार। तो एक बार सभी लोग अपने सारे ग्रुप में लिंक को शेयर कर दें ताकि सभी लोगों तक क्लास की नोटिफिकेशन जिसके यहाँ तक न पहुंची हो उसको आपके जो भी मित्र गण हों उन सभी लोगों के पास में यह पूरा का पूरा क्लास का लिंक पहुंच जाए। तो चलिए हम सभी लोग आज का क्लास प्रारंभ करते हैं। हम भी आ, कुछ बच्चे बार बार मैसेज करते रहते हैं, सर इस ग्रुप में नहीं डालते हैं, हमारे वाले ग्रुप में नहीं डालते हैं, तो मैं भूल जाता हूँ क्लास स्टार्ट करने के बाद। फिलहाल शेयर कर दे रहे हैं, हम भी शेयर कर दे रहे हैं, आप लोग जो है शेयर जरूर कीजिए। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन, आज का जो सबसे पहला क्वेश्चन है उसको हम लोग लेते हैं। जो धातु या शब्दों के अंत में जोड़ा जाता है उसे हम क्या कहते हैं? ऐसा शब्द जो धातु या शब्दों के अंत में जोड़ा जाए उसको हम लोग क्या कहते हैं? सभी लोग उत्तर कीजिए। हाँ शुरू कर दे रहे हैं, बिल्कुल बिल्कुल शुरू कर दे रहे हैं। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन, तो आज का सबसे पहला प्रश्न है, जो धातु या शब्द के अंत में जोड़ा जाता है उसे क्या कहते हैं हम? तो उसी को हम लोग प्रत्यय कहते हैं। जो धातु या शब्दों के अंत में जोड़े जाए क्या होते हैं? प्रत्यय कहे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है तिक्त, एक शब्द है तिक्त, ठीक, ये इसमें उसको आप मत ध्यान दीजिएगा, जो उसका सिंबल इन्वर्टेड कमा लगा उसको छोड़िए। इसको तिक्त, तिक्त शब्द का तद्भव क्या है? तीता, तीखा, तिक्ता या फिर तीखन। तो आप सभी लोग एक एक लोग जितने भी लोग हैं सभी लोग ग्रुप में शेयर कर दें, करने के बाद में जरूर क्लास में आ जाएं। जितने भी लोग हैं सभी लोग शेयर अवश्य कर दें। <clears throat> बिल्कुल, सभी लोगों का चैट भी देख लेते हैं एक बार। धातु के पहले उपसर्ग लगता है और धातु के बाद में प्रत्यय। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, आपका उत्तर बिल्कुल करेक्ट है, आप गलत उत्तर नहीं किए हैं। सभी लोग उत्तर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन का उत्तर करिए तो तब तक हम एक जगह और शेयर कर दें ताकि जो लोग बचे हैं उनको भी अरे पहुंच जाए। अच्युतम केशवम कृष्ण दामोदरम राम नारायणम जानकी वल्लभम राम नारायणम जानकी वल्लभम अच्युतम केशवम कृष्ण दामोदरम राम नारायणम जानकी वल्लभम। आयुष्मान भव, दिग्विजय भव, चिरंजीव शशि भव, कीर्तिमान भव। तो तीखा के लिए हम लोग तिक्त यूज करते हैं, ठीक। इसका तद्भव क्या हो जाएगा? तीखा। लोग बोलते हैं बहुत तीखा है ना, तो तीखा के लिए क्या यूज करेंगे? बी, बिल्कुल करेक्ट। गुड दोपहरिया सभी लोगों को नमस्कार। तो आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। उत्पत्ति के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं? उत्पत्ति के आधार पर तीन, चार, पांच या फिर छह। तो उत्पत्ति के आधार पर आप लोग सभी प्रश्नों के उत्तर भी बताइएगा और बताइएगा कि हाँ यह कौन कौन से उत्पत्ति के आधार पर होते हैं। अच्युतम केशवम कृष्ण दामोदरम। अच्छा, साइंस की क्लास की टाइमिंग चेंज करना है तो कितने बजे करना है आप लोग उसके लिए भी कमेंट कर दीजिए कितने बजे करना है। तो उत्पत्ति के आधार पर चार होते हैं, कौन कौन होते हैं थोड़ा बताइएगा। उत्पत्ति के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं आप लोग उसको बताइएगा कि हाँ कौन से शब्द और चार भेद कौन कौन से हैं। मैं आप लोग बता दिया कि चार होते हैं, आप कौन कौन होते हैं उसको सभी लोग जो है कमेंट करें ताकि पता चले कि हाँ समय से वो चारों दिमाग में आए या नहीं आए। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैं अगर नहीं बताएंगे तो आप लोग हम अंत में उसको लेंगे उस क्वेश्चन को। संस्कृत के ऐसे शब्द जिसे हम ज्यों का त्यों प्रयोग में लाते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं? ज्यों का त्यों वैसे ही आ जाए। हाँ बिल्कुल चार होते हैं, बताओ कौन है? हाँ बिल्कुल, तो इसे बताओ सभी लोग शेयर कर दें। चार होते हैं, कौन कौन बताइएगा। संस्कृत के ऐसे शब्द जिसे हम ज्यों का त्यों प्रयोग में लाते हैं वो क्या कहते हैं? तत्सम, तद्भव, देशज। अरे आ तो चार तो, चार तो सामने आपके आ भी गए हैं, चार आपके सामने जो होते हैं वो तो आ भी गए, यही होते हैं या फिर कोई और होते हैं। तो संस्कृत का ज्यों का त्यों आए तो तत्सम, अगर उसमें हम लोग इसे तीखा लेके आए थे तद्भव, जो देशज होता है अपने देश में बहुत सारे शब्दों का चलन होता है उसको यूज करते हैं। विदेशी जो होते हैं कुछ ऐसे भी शब्द आते हैं वो क्या होते हैं, विदेशज कहे जाते हैं। अभी बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, उसी में हो सकता है इसका भी ऑप्शन आ जाए, ठीक। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए।
खून पानी होना, खून पानी होना, इसका अर्थ क्या होगा? खून पानी होना मतलब खून क्या हो गया? पानी हो गया। तो पानी का खून में प्रवेश करना या कोई असर न होना, भाई का खून करना या पानी पीते ही खून की उल्टी करना, इसमें से क्या करेक्ट होगा? प्रश्न के अनुसार बताएँ। बहुत जल्दी टाइपिंग, इतना जल्दी टाइपिंग हमको नहीं समझ में आता है, हैं? इतना कुछ लोग जैसे लगता है कि भगवान से दिव्य शक्ति लेके आए हैं क्या, इनकी टाइपिंग भी कड़कड़ कड़कड़ हो जाती है और पूरी लाइन ऐसे ही कर दे रहे हैं। हम्म, कितना तेज टाइप कर रहे हैं, इसका मतलब गुड़ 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 टाइप कर रही होंगी। जय बाबा की, जय बाबा की, कैसे हो बाबा टेन की, क्या हाल है? सभी लोग शेयर जरूर करना, ठीक है। तो चलिए, खून पानी होने का क्या मतलब निकल करके आ जाएगा? कोई असर ना होना, मतलब सब व्यर्थ हो जाना, सब व्यर्थ हो जाना। पानी का खून में प्रवेश करना नहीं है या भाई का खून करना नहीं है, डी भी नहीं सही है, बी वाला इसके साथ में सही मिलेगा। अंतड़ियों में बल पड़ना, अभी बताओ, ये तो बहुत कम, लगभग कुछ लोग ही सुने होंगे, ऐसे तो सभी लोग नहीं सुने होंगे। हम्म चलिए सभी लोग, हाँ वो कैसे करते हैं भगवान जाने, ऐसे लोग बहुत कम मिलते हैं। गुड आफ्टरनून, कैसे हैं? नारायण श्री हरि। इसमें बहुत रोना, बहुत हंसना, बीमार हो जाना, दौड़ धूप करना, इस प्रश्न का उत्तर आप लोग क्या करोगे, किसको करोगे? अतड़ियों में बल पड़ना, अतड़ियों में नहीं, अतड़ियों बल पड़ना, वही ना, अतड़ियों के बल पड़ जाना, ऐसा मतलब, मतलब बहुत हंसना, इतना हंसना कर लेना है, खूब ठाठा लगा के हंसना, बी करेक्ट हो जाएगा। अतड़ियों के बल पड़ना, ऐसा अतड़ियों में बल पड़ना है, अतड़ियों के बल, वो दोनों बात वहीं से निकल के आती है, आप उसको समझिए। फिलहाल आ जाइए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्विगु समास का उदाहरण आपको पकड़ना है। त्रिभुवन, तिरंगा, एकादंत और दशानन। एक दंत दयावंत चार भुजाधारी, तद्भव तत्स तस् नहीं तत्सम तद्भव देशज और विदेशज, बहुत सही, उत्पत्ति के आधार पर। सब कृपा है महादेव नारायण, बस बीत रहा है, हम्म बस चलते चल रहे हैं। सभी लोग शेयर नहीं किया, लाइक भी अच्छे से सभी लोग नहीं किए दबा करके, ये कम से कम सभी लोग लाइक करें। ब ब ब ब ब ब ब ब। चलिए नारायण, तो इसमें क्या हो जाएगा? तिरंगा, तिरंगा के त्रिभुवन, त्रिभुवन या त्रि, तिरंगा, तीन भुवनों का समाहार होता है, तो ए करेक्ट होगा या फिर आप तिरंगा पे लेके आ रहे हैं। तिरंगा तो स्पेशली किसी का नाम तीन रंग वाला या तीन वो अलग होता है, तो तिरंगा, तिरंग लिखा है, तिरंगा नहीं तिरंग लिखा है, ये भी तिरंगा नहीं लिखा है, तो तिरंग से तीन रंग के आप लोग लेके आ रहे हो, तिरंग नहीं। यहाँ पे आप ध्यान देना, त्रिभुवन, तीन भुवनों का समाहार जो होता है वो राइट आंसर ए वाला करेक्ट होगा। हाँ बिल्कुल, ए, ए पे आप लेके चलिए, और तो सब सही नहीं है।
वैसे भी लेके आते हैं तो तिरंग के लिए दूसरा प्रयोग करिएगा आप। यथाशीघ्र शब्द का समास बताइए। यथाशीघ्र इसमें कौन सा समास बनेगा? देखो ये सब क्वेश्चन जो है कई बार रिपीटेड है, कई एग्जाम में आते रहते हैं। सरल भले से हो, सरल होने का मतलब आप लोग पढ़ रहे हैं इसलिए सरल हो रहा है, तो बार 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 प्रैक्टिस होते रहना चाहिए, ठीक है। तीन रंग, तीन रंगों का समाहार तो है नहीं, तिरंगा वाला तीन रंगों केवल वो जो झंडा वाले उसी में जा रहा है, ठीक, इसलिए वो नहीं, वो वाला तो नहीं सही है, उससे अच्छा है त्रिभुवन ही आप करो। यथाशीघ्र के लिए अव्ययी भाव समास करिए। कभी कभी आ जाता है ऐसा क्वेश्चन कि वो हो सकता है कि समझ में नहीं आएगा यार क्या हो जाएगा, हम्म, तीन रंगों वाला ले लेंगे तो वो दूसरा चला जाएगा, तिरंगा, तिरंग। फिलहाल चौराहा, यहां भी आप समास का नाम बता दीजिए, ये भी सरल है आपका। अच्युतम केशवम कृष्ण दामोदरम राम नारायणम जानकी वल्लभम। तो क्या हो जाएगा चौराहा में? चौराहा में द्विगु बनेगा कि नहीं? सभी लोग ये बताओ, चौराहा में क्या बनाओगे, द्विगु बनाओगे कि नहीं? हम तो द्विगु बनाएंगे, तो प्रश्न का उत्तर हमारे हिसाब से क्या बन जाएगा? द्विगु, सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निर्विवाद। एक, एक अभी दो दिन पहले इस पे आया था क्वेश्चन, इस पे आप लोगों ने क्या किया? इस पे, इस पे आप लोगों ने क्या किया? निर्विवाद को आप लोग किस पे लेके गए? हाँ, निर्विवाद को किस पे लेके गए? क्या आप लोग इसको कर्मधारय पे ही रुके हैं या अव्ययीभाव समास पहुंचा दिए? आप हमको ये बताइए। मैं बोला था आप लोग इसको खोज लीजिएगा, मैं तो भूल गया, मैं देखा नहीं। लेकिन इस प्रश्न का प्रश्न संख्या डाल, प्रश्न संख्या इसमें आप डाल के लिखिएगा, मान के चलेगा कि इसका क्वेश्चन नंबर दस है, तो दस नंबर डाल के उत्तर दीजिएगा कि इसका उत्तर आप लोग क्या कर रहे हो। क्या इस पे आप लोग अभी अव्ययीभाव समास पे पहुंचे या कर्मधारय पे कहीं ढूंढ डाल के ले आए? हमको कर्मधारय पचता नहीं है, हमको कर्मधारय है पचता नहीं है इसका, ठीक है। तो इस प्रश्न का क्रमांक डाल कर करके उत्तर जल्दी से करो। अभी तक कोई हमको ऐसा नहीं एग्जाम्पल मिला जिसमें उपसर्ग लगा हो और वह अव्ययीभाव समास न होता हो, ठीक। तो एक कर्मधारय उस दिन भी हम इसको बोल रहे थे, कर्मधारय का हमको नहीं समझ में आ रहा है। किसी किताब में हम इसको कर्मधारय पढ़ लिए थे, जो अभी भी इसको हम देख नहीं भूल गए। फिलहाल यह अव्ययीभाव समास होना चाहिए था। जैसे निर्विवाद, निर्विवाद निर लग गया और निर उपसर्ग लग गया, जब निर उपसर्ग लग जाएगा तो क्या हो जाएगा? वैसे भी अभाव के अर्थ में ही है, तो अभाव के अर्थ में निरुपसर्ग लगता है। जैसे निर्जनम, निष्प्राणम लगता है कि नहीं? निष् निष्प्राण मत लगाओ, ऐसे लगाओ, निर्जनम, निर्दोषम, निर्मक्षिकम, तो ये सब निर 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 वाले लगे हैं और सबके सब अभाव के अर्थ में हो रहे हैं। ठीक, ये मान के चलो कि तेईस, चौबीस, पच्चीस के आसपास ला देंगे। तेईस को भी एग्जाम है, तेईस के बाद चल रहा है। एक जगह कई किताब में कर्मधारय हम पढ़ लिए थे इसको, और मैं उस दिन जब ताजा ताजा पढ़े थे इसलिए इसलिए उसमें बताया था, इसको आप थोड़ा देख लीजिएगा। फिलहाल होना चाहिए अव्ययी भाव समास। मैं उस दिन भी बताया था कि अव्ययी भाव समास होना चाहिए। निर्जनम, निर्दोषम, निर्-, निर्मक्षकम। कुछ लोग उसमें कर्मधा-, कर्मधारय को लपेट रहे थे, इसलिए हम बोले कि आप इसको देख लीजिएगा, लेकिन हमको पच नहीं रहा है, वो अव्ययी भाव समास ही होना चाहिए। आपके हिसाब से क्या होगा आप सभी लोग एक बार जरूर दीजिएगा। फिलहाल हमारे हिसाब से ये आपका अव्ययी भाव समास, मुझको तो अव्ययी भाव समास ही हम लगाते हैं। आगे देखते हैं, गुड़ाकेश के संधि विच्छेद हैं। अब बताओ इसमें प्रश्न संख्या नहीं पड़ा है, प्रश्न संख्या इसमें से पूरा पूरे सीरीज में से हटा गया है। हम्म, गुड़ाकेश क पे ए लगा है, इसका मतलब यहां पर गुण हुआ होगा, इसका मतलब आगे है ईसा लगेगा, मतलब क के साथ में ईसा रहेगा। अब क रहेगा कि का रहेगा ये देख लो, तो गुण के के साथ तो होगा नहीं, देखो गुड़ा तो होगा नहीं करेगा पहले। अच्छा केसा के साथ में अगर कुछ लोग लगा रहे होंगे कि गुड़ा के साथ केस, ये केवल बस, केवल बस आप क्या हो जा रहा है, आप बस जुड़ाव हो रहा, संधि नहीं हो पाएगा अगर आप इसको जोड़ोगे तो, ये नहीं है। गुड़ा के गुड़ आ के सा नहीं होगा। देखो यहाँ, यहाँ पे क्या है, अगर गुड़ा का है तो का का आ ई से मिलेगा तो ए हो जाएगा, यही क के ऊपर ए लग कर करके क्या हो जाता है, गुड़ा के स, ठीक है। तो इसका क्या होना चाहिए, राइट आंसर सी बनेगा। आप संधि के नियम को दिमाग में रखिए, अपने आप कर लोगे। देखो निर्गुण आ गया, निर्गुण ना, तो इसमें आप क्या बताओगे, निर्गुण यहाँ पे और एक जगह जब दोनों सेम है तो जगह आप क्या कर लीजिए, हलंत लगा लीजिए ताकि आप अच्छे से कर पाए। निगुण, निधन गुण, निर्धन गुण, आप इस प्रश्न का उत्तर बताइएगा क्या बनाएंगे आप लोग, हम्म क्या बनाओगे, संधि विच्छेद क्या बनाओगे। इसमें थोड़ा सा दिक्कत होगा लोगों को, क्योंकि ऐसे प्रश्न के उत्तर जब होता बड़ा दिक्कत होती है। हाँ बिल्कुल आ जाएगा। मध्य प्रदेश स्टेट की पूरी की पूरी क्लास रेडी है, ऐसी कुछ भी बात नहीं है कि नहीं मध्य प्रदेश नहीं आएगा। मध्य प्रदेश का सारी चीजें रेडी हैं, बस कुछ और पैसे हम आप लोगों को सोच रहे हैं कि मध्य प्रदेश का किताब आप लोग तो पढ़ते नहीं हो, हम ही को उसको लेकर के पूरा मटेरियल बना के देना पड़ेगा। तो मध्य प्रदेश की, के किताबों में से जो कहानियां हैं वही कहानी आता है। अभी तक तो सारे नियम सभी लोग फंसा रहे थे कि एग्जाम में उनके नियम आ जाएं या जो पढ़ाए हुए हैं उसका एग्जाम्पल मिल जाए, पैसेज बहुत कम लोग मिला पा रहे थे। अब भगवान की कृपा, महादेव का क्या आशीर्वाद है कि जो लोग stet दे करके आए होंगे या जो लोग यूपी टेट दे करके पिछली बार जो रद्द हो गया वो लोग जो दे करके आए होंगे, वो लोग बिल्कुल ईमानदारी से बताएं, पैसेज भी जो मैं पढ़ाया हूं वो पैसेज भी आया है।
जो मैं पढ़ाया हूं वो पैसेज भी आया है, आप देखिए ध्यान से। तो हम ये सोचते हैं कि कुछ इस तरीके से, और हमको मालूम है कहां से पैसेज उठा रहे हैं, तो उस टाइप के पैसेज आप जरूर पढ़ते रहें। जो लोग CTET परीक्षा दे रहे हैं पूछिए उनसे, उसका उसमें आया है, बिल्कुल ईमानदारी से बताएं। फिलहाल इस प्रश्न का उत्तर क्या बता रहे हैं, सी बता रहे हैं। विसर्ग संधि बिल्कुल सही है, यह निधन गुण है, इसी में निर बनता है, ठीक इसी में जाकर करके निर बन जाता है, और वो निर की बारी आती है बीच में, लेकिन जब उत्तर देने वाली बात आती है तो इसी जगह आ जाते हैं। जैसे कल एक कोई ऑप्शन था जिसमें भी विसर्ग वाली कंडीशन बन रही थी हरिश्चंद्र वाले में, फिर भी विसर्ग पे ही हमने लगाया था। कुछ लोग वहां पे जाके व्यंजन संधि तक पहुंचते हैं, हालांकि यहाँ पर निधन गुण में ही पूरा वापस जाता है, तो निधन गुण और निर्गुण में आएगा। तो कुल मिला जुला करके राइट आंसर सी करेक्ट हुआ विसर्ग संधि वाला। चूरन का तत्सम शब्द है, ऐसे क्वेश्चन पूछना चाहिए कि फलाने प्लस फलाने बराबर क्या होगा, ठीक है, आई बात समझ में। कुछ में ऐसा होना चाहिए कि इतना प्लस इतना बराबर क्या होगा, क्या बताना है। और सबसे पहली बात तो एक चीज आप आदत बहुत खराब है, मैं यहां से अपने यहां से कुछ भांख दूंगा, बोल दूंगा तो लग जाएगा। जब मैसेज लिखिए तो हम कम से कम जब देख लें उसके बाद डिलीट कीजिए, या तो लिखिए मत, या फिर ये कहिए कि हाँ गुरु जी आपके लिए नहीं लिख रहे हैं, ठीक, नहीं तो हम यहां से कुछ निकाल देंगे मुंह से तो लग जाएगा। फिर चूरन का तत्सम क्या है? चूरन, चौर, चूर्ण, चर्म, चक्षु। चक्षु तो आंख होता है, चूरन हम लोग क्या करते हैं, चूर्ण को कहते हैं। किसको कहते हैं? चूर्ण। पहले हम लोग बहुत चूरन खाते थे ना, चूरन याद है कि नहीं? पहले जब कोई बेचने आता था साइकिल बांध करके पीछे पीछे दौड़ना स्टार्ट, चूरन वाला आ गया, लो चूरन। प्रत्युपकार प्रतिदिन प्रत्युपदेश में कौन सा उपसर्ग निहित है? ठीक है, इसे बताओ। हम्म तो इस वाले प्रश्न में उत्तर बताओ सभी लोग। शेयर बड़ा लेट में करते हो। प्रत्युपकार कट रहा है क्या? नहीं। प्रत्युपकार प्रतिदिन व प्रत्युपदेश में कौन उपसर्ग निहित है? प्रति प्रति प्रति, साफ साफ दिख रहा है कि प्रति है। ये तीन यहाँ क्या छप गया है? ये तो ये तीन वगैरह तो कुछ है ही नहीं, ठीक है। उन लिखते तो हो जाता, उन तो उन भी नहीं है, ठीक, ये तो ऑप्शन ही नहीं है। फिलहाल जो था उसमें ही हो जाएगा। इसका ऑप्शन बहुत सरल था, जो थोड़ा भी पढ़ता तो बता देता। उपसर्ग का प्रयोग होता है, कहाँ होता है? हाँ ठीक है, हमारे लिए नहीं लिख रहे हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो हम बस यहां से बोल देंगे। हाँ बढ़िया, फलाने चूरन ले चूरन वाले आ गए, चुर चुर चूरन। तो सभी लोग शेयर करें, शेयर नहीं कर रहे हैं। तो उपसर्ग का प्रयोग होता है किसमें? शब्द के आदि मतलब प्रारंभ में, शब्द के मध्य में, शब्द के अंत में, इनमें से कोई नहीं। तो उपसर्ग का प्रयोग जो होता है वो शब्द के आदि अर्थात प्रारंभ में ही होता है, मध्य और अंत में इन सब में नहीं होता है। तो ये क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा ना। आगे देखिएगा, किस शब्द में गुण संधि है? किसमें, किसमें गुण संधि है? इसमें आप देखो कि गुण किसमें हो रहा है। गुण होने का क्या मतलब है? गुण होने के लिए गलत हो गया क्या भाई?
नहीं, सही है। अ, ए और ओ की गुण संज्ञा होती है। जल्दी से पकड़ लो किसमें किसमें है। एक ही जगह ए दिखाई दे रहा है, ओ किसमें दिखाई दे रहा है? भारतेंदु में। भारत इंदु, अ ई से ए बन गया है, भारतेंदु। ठीक, राइट आंसर बी होगा। जगन्नाथ किस संधि का उदाहरण है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, इसको आप लोग ट्रिपल स्टार जरूर डालिएगा, बेहतरीन क्वेश्चन है। नाम अभी किसी का नहीं लेंगे, नाम लास्ट में लेंगे जिसका भी लेना होगा। तो सभी लोग क्लास करते रहें। आयुष्मान भव, दिग्विजय भव, चिरंजीव शुभ, कीर्तिमान भव, जो लोग ज्यादा से ज्यादा उत्तर करेंगे उन्हीं का लेंगे भी हम, ठीक, सबका नाम नहीं लेंगे। तो जगन्नाथ, जगत धननाथ त का न हो गया, व्यंजन संधि बन करके चली आएगी। कौन सी संधि? व्यंजन संधि। ठीक, तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। निम्नलिखित वाक्य खंडों में से एक के लिए प्रयुक्त होने वाला शब्द है स्वयं सेवक। इसके लिए क्या होगा? मतलब किसके लिए स्वयं सेवक लग सकता है? इसमें से एक वा, यह वाक्य है, इस वाक्य, किस वाक्य के लिए यह एक शब्द स्वयं सेवक लगेगा? सबकी सेवा करने वाला स्वयं सेवक होता है, या स्वयं की सेवा करने वाला, या अपनी इच्छा से दूसरों की सेवा करने वाला, या बिना वेतन के काम करने वाला। इस प्रश्न के उत्तर में थोड़ा सा, थोड़ा सा ध्यान देना। स्वयं सेवक, इस प्रश्न में दो ऑप्शन बड़े नजदीक दे दिए गए हैं, हो सकता है गलत हो जाए। ठीक, इस प्रश्न के उत्तर में आप लोग 18 नंबर डाल के तब उत्तर कीजिए, क्योंकि इस प्रश्न में हमको लग रहा है कि कुछ आप लोग उत्तर इधर उधर करके मतलब अलग अलग देंगे। देखो कुछ लोग बी देने लगे, कुछ लोग सी देने लगे, वैसे होना चाहिए सी, ठीक, होना चाहिए सी। अपनी इच्छा से दूसरे की सेवा करना, स्वयंसेवक समूह भी होते हैं, ऐसे बहुत सारे समूह लोग चलाते हैं जिसमें स्वयंसेवक होते हैं, वो अपनी मर्जी से दूसरे की सेवा करते हैं। स्वयं की सेवा करने वाला नहीं, अपनी इच्छा से दूसरे की सेवा करने वाला स्वयंसेवक। कौन सा तत्सम शब्द नहीं है? तत्सम। आज, आज आप लोगों को तो रस नहीं, रस छंद अलंकार, एक कल से क्वेश्चन इसको मिलने स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है, कल से इसके क्वेश्चन मिलना स्टार्ट हो जाएगा। चलिए इस पर से, हाँ हाँ बिल्कुल करेक्ट कर रहे हैं। कौन सा तत्सम शब्द नहीं है? अब तत्सम और तद्भव, तत्सम माने संस्कृत वाले मतलब शुद्ध वाला जो होगा, इंदु दिनेश मनोज रात न, तो सब तत्सम नहीं है अर्थात तद्भव होगा। तो इंदु तो तत्सम है, दिनेश तत्सम, मनोज, रात्र का रात्रि होता है, ध्यान देना। तो डी क्या हो जाएगा आपका, इनकरेक्ट हो जाएगा यहां से, और यही इसके लिए अप्रोप्रिएट आंसर जो सही होगा वो हो जाएगा डी। बहुत अच्छा क्वेश्चन ये भी है, बढ़िया है। उत्कर्ष शब्द का विलोम क्या होगा?
ठीक है, हाँ बेहतरीन क्वेश्चन तो अच्छा था, वो गलती होने के चांसेस उसमें अधिक थे ना, इसलिए हो सकता था लोग बी वाला कर देते। तो इस प्रश्न का उत्तर करो, उत्कर्ष शब्द का विलोम क्या होगा? अकर्ष, अनुत्कर्ष, अपकर्ष या फिर आकर्ष। तो उत्कर्ष का क्या हो जाएगा? उत्कर्ष शब्द का विलोम क्या बताओगे आप लोग? उत्कर्ष, अपकर्ष। ठीक, उत्कर्ष का अपकर्ष। रात का निशा रात्रि होता ना, निशा ने रात्रि लिखते हैं। आयुष्मान भव बेटा, आज नहीं टोपी पहने हुए, टोपिया हमारा तुम्हें उठा ले गए तो कहाँ से पहनते हैं, जेबा काट कहीं के। उत्कर्ष शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? अपकर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, समादर व संरक्षण में उपसर्ग क्या है? इन दोनों में हमको बताओ उपसर्ग क्या है। ठीक, बताओ। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, सभी लोग राइट आंसर करते रहें, प्रैक्टिस करें, उत्तर जरूर करें, गलती होगा फिर सही भी होगा, धीरे धीरे अभी गलती करोगे फिर धीरे धीरे सही हो जाएगा। और हमारा प्रैक्टिस, हमारा जो प्रैक्टिस सेशन होता है हम जब करवाते रहते हैं, करते करते आप लोग खुद ही मजबूत हो जाएगा। तो समादर व संरक्षण में उपसर्ग कौन सा होगा? प्रति तो हो ही नहीं सकता, वी भी नहीं है, उ भी नहीं, मतलब कोई थोड़ा भी पढ़ा रहेगा तो समय ही लगाएगा। ठीक, समा इसमें दिखाई भी दे रहा है, संरक्षण, ऐसे संस्कृत में सम भी होता है, संस्कृत में भी। अच्छा देखो, यूपी ऐसे में पहले जब होता था, यूपी पीसीएस वाले में उन्नीस सौ अट्ठानवे और दो हज़ार एक दोनों में पूछा गया था, मतलब ऐसे क्वेश्चन भी आते रहते हैं, बढ़िया। हाँ, एक क्वेश्चन है भी, गुरु के समीप रहकर शिक्षा ग्रहण करने वाला के लिए एक शब्द क्या होगा? अभी आप लोग उत्तर जरूर एक दिन किए थे, गुरु के समीप रह करके के शिक्षा ग्रहण करने वाले को अंतवासी कहते हैं, अंतेवासी कहीं लिखा होता है, कहीं अंतवासी लिखा होता है, ये सही है। ठीक, गुरुकुलवासी नहीं, छात्रवासी, आश्रमवासी नहीं, गुरुकुल में रहने वाला होता तो अलग, गुरु के समीप रह करके शिक्षा ग्रहण करने वाला अंत्यवासी, ऐसा आप सभी लोग उत्तर अभी दो चार दिन पहले किए थे। हाँ बिल्कुल सही। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अच्युतम केशवम कृष्ण दामोदरम राम नारायणम जानकी वल्लभम, राम नारायणम जानकी वल्लभम। तो इसमें क्या हो जाएगा? अंगूठा दिखाना का क्या मतलब होगा? इंकार करना, मजाक उड़ाना, प्रसन्नता प्रकट करना, या फिर नृत्य की एक मुद्रा होती है अंगूठा दिखाना, ऐसा वाला कुछ। आजकल तो हमको लगता है नृत्य तो नहीं, बल्कि वो क्या लेते हैं, फोटो लेते हैं तो सेल्फी लेने की एक, एक मुद्रा हो जाती है ऐसा। <laughs> ठीक है। आयुष्मान भव, दिग्विजय भव, चिरंजीव भव, कीर्तिमान भव, यशस्वी भव। धन्यवाद, धन्यवाद, बहुत अच्छा के लिए धन्यवाद। तो इसमें क्या होता है, अंगूठा दिखाने का मतलब होता है इनकार कर देना। ठीक है, यहाँ पर सेल्फी लेना नहीं, एक इसमें ऑप्शन डालना चाहिए था कि अंगूठा दिखाने का अर्थ सेल्फी लेना। <laughs> कभी लोग कहते हैं कि एक ऐसा अंगूठा दिखाया जाता है जिसका मतलब होता है कि गुड, बहुत अच्छा, वो लाइक वाला होता है। आज के समय में वो दूसरा अर्थ देता है। पहले होता है कि अंगूठा दिखाते थे, इसका मतलब कुछ काम नहीं होगा, जाओ। वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम, जय हे नारायण श्री हरि। तो उल्लू सीधा करना का अर्थ क्या होगा? ठगना, उल्लू पालना, खुशामद करना, अपना काम निकालना। तो इसमें से कौन सा करेक्ट होगा? उल्लू सीधा करना। उल्लू सीधा करना मतलब है अपना काम निकालने, अपना उल्लू सीधा कर लिए ना, मतलब अपना काम निकाल लिए, डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए देखते हैं। माथा ठनकाना का अर्थ है, माथा ठनकाना, हाँ बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। जय हे जय हे जय हे, जय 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 हे जय हे। माथा ठनकना, इसका क्या मतलब है? भयभीत हो जाना, हिम्मत आ जाना, क्रोध होना, अनिष्ट की आशंका होना। हालांकि इसका रिजल्ट तो बाद में आएगा कि हाँ क्या होगा, माथा ना ठनकाओ बेटा। <laughs> हालांकि उसका मतलब ना बताए क्रोध तो आता है, लेकिन यहाँ पे नहीं, अनिष्ट की आशंका माने नहीं तो फिर समझ लेना। हम्म, माथा ना अनिष्ट कर देंगे, मतलब वही बात। तो यहाँ डी वाला करेक्ट करना, ये बी सी वाले मत जाना। सी ऐसा लगता है कि उसका एक अंग उसमें आ जाता है, अनिष्ट तभी करता है आदमी जब क्रोधित होता है, खूब गुस्सा आता है। हम्म, लो बहुत अच्छा क्वेश्चन। कई बार देखो आया छ ही आया है, त्र वाला क्वेश्चन कम आया। छ त्र ज्ञ और एक स्र, हिंदी में यह है जो चार ठो हैं ये बार बार पूछे जाते हैं। हाँ तो हम ज्यादा ज्यादा कुछ और नहीं गा रहे हैं। आ गया ना लेकर के पूरा हमारे सामने, जैसे लगता है भारत की अर्थव्यवस्था राष्ट्र राज्य व्यवस्था तुम्हारे पास ही है उसका, ठीक। जा करके देखो, जो पूरा हो तो उसके लिए सावधान हो जाना चाहिए, और उसका अलग से नियम है, वो कर्तव्य में डाल दिया गया है। कोई अगर हिल डुल रहा है तो आप उसको फांसी नहीं दे सकते हो, ठीक है। हम्म, जाकर के देखना कर्त, अच्छा मूल कर्तव्य और अधिकार में क्या अंतर है? हम्म, हम्म, यहां गलती लिख दी है। मूल कर्तव्य और अधिकार में क्या अंतर है? फंडामेंटल राइट एंड ड्यूटी में क्या अंतर है? लाइट लाइट बताओ। अच्छा अच्छा दिया है, क्रोध आना ही लोगे तो क्रोध आना ही ऐसा लग रहा था कि क्रोध आना भी, लेकिन यहाँ पे क्या कर रहे हैं कुछ अनिष्ट कर देंगे, उसका एक रिजल्ट हो सकता था। क्रोध आना ही लो, माथा ठनकना का क्रोध आना ज्यादा सही है। अनिष्ट की आशंका होना हमको लगा कि कुछ लोग कर रहे हैं तो अनिष्ट की आशंका ज्यादा सही हो जाएगा, लेकिन इसका एक रिजल्ट है, दोनों एक दूसरे साथ साथ जुड़े होते हैं। क्रोध का आना इसको ले लीजिए, बिल्कुल सही है, तब वो बिल्कुल सही दिया है, क्योंकि हमारे मन में करीब सत्तर परसेंट चल ही रहा था ये, लेकिन क्रोध के आने से अनिष्ट होता है तो अनिष्ट की आशंका, माथा ना ठनकाओ, क्रोध ना दिलाओ, ऐसा होना चाहिए था। ठीक है, सी ही करेक्ट करो इसका, मैं बदल लिया ना। हाँ, जो ज्ञानी अब उनसे पूछे नहीं जानते तो बता देना हमको कि उसमें अगर कोई व्यक्ति चल रहा है तो उसको आप दंड नहीं दे सकते, या फिर ऐसा नहीं कि उसको देशद्रोही घोषित करके डाल दोगे, उसकी इच्छा पे है। हाँ, हमको सम्मान करना चाहिए, हमको माता पिता की आज्ञा मानना चाहिए, नहीं मानना अगर तो क्या करोगे, फांसी दे दोगे उसको, तो ऐसा गलत बात है। हाँ, वो करना चाहिए, हम्म, वो करना चाहिए, उसमें हमको सावधान कदम। अब सोचो जब बच्चों को सिखाया जाता है, जब बच्चों को सिखाया जाता है, जब बावन सेकंड में अटेंड, उसमें अटेंशन में ला कर करके जब गाया जाता है उस समय सावधान मुद्रा में, और जो लोग जैसे भी सावधान हो सके वैसे सावधान होना चाहिए, ठीक, जैसे भी सावधान हो सके। अब जरूरी नहीं है कि अब कोई कोई व्यक्ति जो है नहीं खड़ा हो पा रहा है या वो बैठे बैठे तो बैठे बैठे ही शांत हो सकता है, वो भी हो सकता है उसमें। और सम्मान करना चाहिए, मूल बात है सम्मान करना चाहिए, ठीक। और रही बात जब सिखाया जाता है ट्रेनिंग पीरियड में, तब तो ताली भी बजाई जाती है कि एक दो तीन चार एक, जनगण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता, जनगण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। वो सिखाया जाता है तो दो दो तीन तीन बार जाता है, उस टाइम पे थोड़ी ना होता है। हाँ, उसके प्रॉपर तरीके से वो, वो गाया जाए उस टाइम में तो उसमें अटेंशन किया जाता है, वो सही है, ठीक है। <laughs> हाँ, मैं ऐसा नहीं विश्वास करता था, हम भी, हमारे मन में भी यही भ्रम था, लेकिन मैं एक बार देखा था कि स्कूल में ऐसा हो रहा था और कोई बड़े पद पे ही थे, एसओ साहब थे या कोई थे, वो वो हिल करके फोन पे बात कर रहे थे और स्कूल में वो कार्यक्रम चल रहा था तो उसमें यह राष्ट्रगान बज रहा था, राष्ट्रगान चल रहा था, वो फोन पे बात कर रहे थे, हिला डुला करके आराम से मस्ती में बतिया रहे थे, जस्ट स्कूल में ही थे। तो उनसे हम पूछे कि सर इसमें आपने ऐसा क्यों किया? कहें कि वो हमारा उस पर था, वो अलग बात है, आ, कि हम उस पर बात कर रहे थे, राष्ट्रीय सम्मान इस पे सम्मान है, सम्मान करना चाहिए हमको, पब्लिकली ऐसा हमको उसका बेइज्जती नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर हम हिल गए हैं या हिल रहे हैं तो कोई बहुत बड़ी अपराध नहीं कर दिए। ठीक, तो हम के अच्छा कहें वो ड्यूटी और कर्तव्य हमारा नहीं नहीं किए, नहीं करे, वो कुछ मतलब खिसके हुए थे दिमाग से तो बता दिए तो चीज़। तो वो हमको समझाए फिर बाद में कि वो जब आप सिखाए सिखाते उखाते हो तो उस टाइम में बच्चे तो हिलते डुलते हैं, तो उतना उसको नहीं किया जाता है। हाँ, जब कभी लगी हो असेंबली चल रही हो उस टाइम पर किया जाए तो हाँ बिल्कुल करना चाहिए, उसमें उज्जडता नहीं करनी चाहिए, वो बात होती है। तो इसमें क्या हो जाता है आपका ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ए करेक्ट हो जाएगा। और जो आपके मूल कर्तव्य है ना, कर्तव्य है आपका, आप करिए, उस पर मजबूर नहीं किया जा सकता। हाँ, एक लाइन हमने पढ़ा था, अभी देखो पुस्तक भी मिल गई, मैं अभी अभी उसमें बता देता हूँ कि क्या एग्जैक्ट लिखा है, क्योंकि आपने बड़ा अच्छा दिमाग से डाल दिया, इससे बहुत सारे लोगों का कल्याण हो जाएगा। जिन लोगों के दिमाग में थोड़ी बहुत भ्रम होगी वो वो हो सकता है कि निकल जाए। हम्म इसमें साफ साफ एक लाइन लिखा था, <clears throat> जस्ट एक मिनट दो मिनट से तो नहीं लेंगे, मिल जाएगा। मिल नहीं रहा है, इसी में कहीं था। हालांकि उसमें केवल अभी जो यहाँ पे मिल पाया है उसमें यही मिला कि संविधान का पालन करें और उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करें। ठीक, स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में संजोए रखें, उनका पालन करें। और उसमें एक जगह लिखा था उसमें कि अगर वो ऐसा नहीं कर पाता है तो उसके लिए आप उसको दंड नहीं दोगे। यदि कोई नागरिक मौलिक कर्तव्य का पालन नहीं करता है तो उसे किसी दंड से दंडित नहीं किया जा सकता है। एमसी मेहता बनाम भारत संघ के मामले में यह बात आया था। ठीक, भारत में जिस प्रकार राज्यों के लिए नीति निषेध तत्व है, उसी प्रकार नागरिकों के लिए मौलिक कर्तव्य है। दोनों का पालन स्वेच्छा पर निर्भर है, उसके लिए कोई भी विधिक बाध्यता नहीं है। ठीक, अब जाकर करके उसमें पढ़ लेना, ये बात मैं आपको स्पष्ट रूप से बता दिया। उच्चतम न्यायालय द्वारा यह कहा गया है कि संविधान अनुच्छेद इक्यावन क खंड छह में अंतर्गत केंद्र सरकार का यह कर्तव्य है कि वह देश की शिक्षण संस्थाओं को सप्ताह में एक घंटे पर्यावरण शिक्षण संरक्षण की शिक्षा देने का निर्देश दें। तो सारी बातें जो है इसमें पूरी बात लिख दिया गया है, इसमें साफ साफ लिखा है कि इसके लिए कोई विधिक बाध्यता नहीं है। अब कौन बोल रहा था बेटा, कौन बोला था? हम्म चलिए देखते हैं जो भी हो जाए। चलिए तो इस प्रश्न में आइए, निम्न में से तत्पुरुष समास का उदाहरण है, एक तरफा, धनंजय, आत्मनिर्भर या फिर वक्र तुंड। इस प्रश्न का उत्तर सभी लोग सभी लोग करें। अब हम उत्तर देख रहे हैं, सभी लोग इसका उत्तर क्या कर रहे हैं। अभी तक इसके पहले हम उत्तर इस प्रश्न का नहीं देखे हैं कि आप लोग किसका उत्तर इसमें क्या दिए। इस वाले प्रश्न का उत्तर आप लोग क्या दिए इसको बताओ। हरिओम, कोई बताया आत्मनिर्भर, बहुत सही, आत्मनिर्भर यही है। हाँ, सी करेक्ट है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, इसमें बताओ अभी कितने लोगों को यह चीज पता चला कि यह विधिक बाध्यता नहीं है? कितने लोगों को यह पता चला कि यह विधिक बाध्यता नहीं है? बताओ कि नहीं नहीं बोलना है रामचंद्र की जय, श्री जय श्री राम, जय श्री राम। माने इस पे भी कानून आ जाए बड़ी दिक्कत हो जाएगा, बड़ी बवाल हो जाएगा फिर। तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? चंद्रशेखर, जिसके चंद्र शिखर पर जो है चंद्रमा हो, शिव जी, बहुव्रीहि समास। इसमें बताओ क्या है? लो, बहुत सही। एक बार हम कोई टेलीविजन कार्यक्रम सुन रहे थे जिसमें वो कहा गया था कि जलेबी बनाने के लिए जिस कपड़े का प्रयोग करते हैं जिसमें वो छेदा होता है, ठीक, इसमें जब दबा करके इसको क्या करते हैं, दबा करके जब उसको पुलपुलाते हैं नीचे से, तो इस वाले इस वाले कपड़े का क्या नाम है, इस कपड़े का क्या नाम है, ऐसा भी आया था। हाँ बिल्कुल, डर तो लगता है, हाँ लगना भी चाहिए। <laughs> छप्पन वाले हैं ना। चलिए आगे, इसमें बताओ क्या सही होगा। बी इसके लिए कहा जा रहा है कि इसको, उसको जो उस पर बैठते हैं उसको हौदा बोलते हैं। लकड़ी की काठी, काठी पे घोड़ा वाला जो था वो वो दूसरा होता है, घोड़े वाले से संबंधित था, ठीक। तो इसमें कहता हम उसको उसको हौदा बोलते हैं जिसको बैठ, बैठते हैं वो लोग। तो ये जो लोग जानते होंगे, हाथी की कभी सवारी की होंगे, उनको एग्जैक्ट तरीके से पता होगा। वैसे तो पढ़ा लिखा सब वैसे ध्यान से उतर जाएगा कि किसको क्या बोलते हैं, उसको चलाने के लिए क्या कहते हैं, उसकी कुचनी को क्या कहते हैं, ठीक है। तो धीरे धीरे कर करके आप लोग एक एक जो समाज में आपको दिखाई दे उसको भी धीरे धीरे कर करके सीखना चाहिए, एक एक चीजों को, उसको कहीं कहीं प्रयोग में आ ही जाता है। हमको वो समझ में आया कि उस कपड़े को क्या कहते हैं, हाँ, उस कपड़े को बताओ, जलेबी बनाने वाले कपड़े को क्या कहते हैं, और जलेबी जिसमें छानी जाती है उस कड़ाही को क्या कहते हैं। इस कड़ाही का भी विशेष नाम है। इस चलो इसका नाम बता देते हैं, इसका नाम तही कहते हैं, इसको नाम तही कहा गया है। और उसको बताओ क्या कहते हैं, जिसे प्रमाण द्वारा सिद्ध न किया जा सके वह क्या होता है, वह क्या होगा?
वो क्या होता है? अप्रमाणिक ना, वो प्रमाण उसका नहीं है। भीष्म प्रतिज्ञा का क्या अर्थ है? अरे बाप रे बाप, एक भी ऐसा भी क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है, भी ट्रिपल एस में पूछा गया है। अप्रमेय कि अप्रमाणिक? जो प्रमाणित न हो, अप्रमाणित जिसका प्रमाण के द्वारा न हो सके। बसम तो बसमत ईया, बसमत ईया हम नहीं जानते हैं। तो भीष्म प्रतिज्ञा क्या हो जाती है? कठोर प्रतिज्ञा या दृढ़ प्रतिज्ञा? ये तो ये तो दो तो है ही नहीं। अब इसको कठोर प्रतिज्ञा कहोगे या दृढ़ प्रतिज्ञा कहोगे? भीष्म प्रतिज्ञा कहें इन्होंने भीष्म प्रतिज्ञा कर ली। भीष्म प्रतिज्ञा का मतलब यहाँ पर दृढ़ प्रतिज्ञा से है या कठोर प्रतिज्ञा से, आप दोनों में से एक उत्तर बताओ, आप किसको करोगे? सी, कठोर प्रतिज्ञा या आप दृढ़ प्रतिज्ञा लोगे? भीष्म प्रतिज्ञा। अटल प्रतिज्ञा होता तब तो दृढ़ प्रतिज्ञा हो जाता, दृढ़ प्रतिज्ञा। तो इसमें से दोनों चीजें जैसे लग रहा है कि कभी हमको लगता है कहीं कहीं दोनों ना सही हो जाए, कठोर प्रतिज्ञा या दृढ़ प्रतिज्ञा। हालांकि वो कठोर भी लिए थे और दृढ़तापूर्वक भी लिए थे। इसमें से एक शब्द के लिए आप लोग क्या बताओगे? सी, सी बताओगे? सी के साथ सभी लोग हो? अप, अप्रमेय था। अच्छा, प्रमाणिक जिसका प्रमाण न, जो जिस जो प्रमाण न हो अप्रमाणिक। देखें इसमें तो, इसमें देखें तो अप्रमेय जिसे प्रमाण द्वारा सिद्ध किया जा सकते हैं। हालांकि प्रमेय, प्रमेय होता है, प्रमेय और निर्मेय उसको बोलते हैं। प्रमेय निर्मेय, निर्मेय क्या प्रमेय में प्रमाण के द्वारा प्रूफ किया जाता था। इसको थोड़ा सा एक बार और देखा जाएगा कि अप्रमाणिक है या अप्रमेय है। हालांकि जो प्रमेय हम लोग क्लास नाइन टेंथ में पढ़ते थे, प्रमेय ना, थियरम, तो उसमें हम लोग प्रमेय को क्या करते थे, प्रूफ करते थे प्रमाण के द्वारा, प्रमाण देते थे। तो प्रमेय हो जाएगा तो प्रमेय का अप्रमेय, हाँ तो शब्द बन सकता है। और जो प्रमाणिक ना हो वह अप्रमाणिक, तो जिसे प्रमाण द्वारा सिद्ध न किया सके वह अप्रमाणिक होता है। अप्रमाणिक, अप्रमेय, प्रमाण द्वारा सिद्ध। इसको थोड़ा सा आप लोग रिव्यू में करो तो कभी कभी देखो हिंदी में जो पढ़ते पढ़ते ही कुछ चीजें नई चीजें मिल जाती हैं, जो चलन में जो, जैसे हम लोगों के साइड में किसी शब्द का अर्थ हम लोग ज्यादा चलन में जिसको प्रयोग करते हैं उसको दिमाग में पट से आ जाता है। जैसे हम लोग अप्रमाणिक यूज कर लिए, अब ये आर ओ आर ओ भी दिया गया है, इसको थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि यह अप्रमेय कह सकते हो क्या, क्योंकि मिश्रा जी भी कह रहे हैं तो गलत नहीं कह रहे होंगे। हम्म, अच्छा अच्छा, जूते के सोल को। हाँ, मैथ वाले में प्रमेय आप लोग पढ़े होंगे तो प्रमेय जब पढ़ते होंगे तो प्रमेय में प्रूफ करते थे प्रमाण के द्वारा, ठीक। तो यह अप्रमेय हो सकता है, इसे प्रमाण द्वारा न कह सकते हैं, लेकिन अब प्रमेय का अप्रमेय विलोम जैसा तो लग रहा है, लेकिन प्रमाणिक के लिए क्या होगा? चलो इसको हम भी थोड़ा सा और कंफर्म कर लेंगे। हालांकि पुस्तक में एक जगह डायरेक्टली लिख दिया गया है अप्रमाणिक, हिंदी की एक पुस्तक है, लोकल पुस्तक है, लेकिन स्टैंडर्ड पुस्तक में अब हम उसको चेक करेंगे। देखो हम आपको सबसे पहले ही बता दिए कि जो कुछ शब्दावली हैं जो चलन में जैसे जिस तरीके से आती हैं, ठीक, कभी-कभी किसी का विलोम दे दे लिखने के लिए, तो विलोम लिखने के लिए भी कई चीजों का प्रयोग होता है, उसके भी बहुत नियम है। अब उसमें स्टैंडर्ड विलोम करने आ रहा है या नहीं आ रहा है, कभी-कभी लोकल लैंग्वेज में भी लोग विलोम कर देते हैं। एक जगह हम क्या बता दिए थे कि निडर, और एक लोग क्या बताए थे, एक निडर होता है और एक, एक इसी के पैरेलल में एक शब्द और कोई बताया था, एक, एक निडर एक निर्भय ना, तो भय निर्भय निडर। अगर नॉर्मल अगर हम लोग छोटे मतलब एक बहुत ज्यादा स्पेसिफिक अंतर न करें, बहुत ज्यादा अगर इसमें हम लोग बहुत ज्यादा बुद्धिमान नहीं है हम लोगों का इसमें अंतर करने की, तो निडर को निर्भय हम लोग आराम से कह लेते हैं, कह लेते हैं कि नहीं, निर्भय को यह कह लेते हैं, ठीक है। हाँ तो चलिए देख लेंगे। हाँ आप आपके ही क्वेश्चन पे लिए हैं, हाँ थोड़ा सा उस पर चेक देखो, कुछ ऐसा होता है कभी कभी, अभी मैं बताया ना कुछ ऐसे शब्दावली मिल जाते हैं जिस जैसे ना कहाँ अब निडर जहां कहाँ प्रयोग करें, कहाँ निर्भय प्रयोग करें, जबकि अगर सामान्य में अगर हम लोग प्रयोग करें तो निर्भय निडर लगभग एक जैसा लग रहा है, लेकिन इसमें विशिष्ट अंतर जब खोजोगे तो दिखाई देगा कि हाँ थोड़ा बहुत अंतर है, शब्द के आधार पर उसको बनाया गया है। कभी कभी हमको लगता है कि कुछ शब्दावली बनाए ही गए हैं इसीलिए कि हाँ इसका मतलब यह है, इसका मतलब यह हो। इसमें आप लोग क्या कर रहे हो, इसमें कठोर प्रतिज्ञा भी कहीं दिया होगा, कहीं दृढ़ प्रतिज्ञा भी दिया होगा, इसमें क्या करोगे, कठोर प्रतिज्ञा या दृढ़ प्रतिज्ञा? हालांकि भीष्म जी एक बाद में दृढ़ ही थे, कठोर तो किए थे, दृढ़ ही थे, दोनों का मतलब समझ में आता है, तो अर्थ तो इसमें दोनों का मिल रहा है। अगर एक को जाना पड़ेगा तो क्या जाओगे, कठोर या दृढ़? इस पे आप लोग क्या कर रहे हो, कठोर या दृढ़? देखो कभी किसी कोई आयोग इसको पता चला कठोर प्रतिज्ञा मान लिया, तो यूपी ट्रिपल एस इसको दृढ़ प्रतिज्ञा माना है, जो अधीनस्थ चयन आयोग है, सेवा चयन आयोग जो है, यह इसको दृढ़ प्रतिज्ञा माना है। कहीं कहीं इसको कठोर प्रतिज्ञा भी छपा हो सकता है, अलग विद्वान इसको अगर एक्सप्लेन जैसे करें हो, ठीक है। हाँ मेरे पे थोड़ा सा लाइव व्यूअर थोड़े कम हैं, बाद में कुछ लोग देख लेते हैं, आठ सौ एक हजार के आसपास लोग देख पाते हैं, क्योंकि भर्ती जो है इस तरीके से फंस जा रही है लोगों की, तो आत्मा टूट जा रहा है, क्या करें लोग। प्रख्यात में प्रयुक्त उपसर्ग है, प्रख्यात में प्रयुक्त उपसर्ग है कौन? इसमें तो साफ साफ है कि नहीं प्र है। कहीं कहीं एकदम एग्जैक्ट उत्तर आता है, बिल्कुल एग्जैक्ट, वो बिल्कुल करेक्ट होता है, ठीक है।
आगे देखते हैं। अगर इतना ही करेक्ट होता तो सोचो फिर कभी कभी stet या यूपी टेट क्यों ऐसा कहता कि हम उत्तर के लिए फिर से संशोधित उत्तर की जारी करेंगे, होता है ना, क्योंकि कभी कभी वो लोग ऐसा उत्तर ही लिख देते हैं जिसपे वो खुद ही उत्तर देते वक्त फंस जाते हैं, तो उसको सही कराया जाता है। तो वो अब ऑप्शन में डाल दिए, उनका काम था डाल देना, डाल दिए, अब लड़े आदमी व्यक्ति पढ़ करके, उसी में अगर एक अलग से उत्तर बिल्कुल एक गलत वाला डाल देते तो निश्चित तरीके से एक ही बचता, सही हो जाता। ऐसे क्वेश्चन पे उत्तर वो परिस्थिति समय के अनुसार बदल सकती है। अक्षौहिणी का संधि विच्छेद क्या होगा? अक्षधन उहिनी, ठीक, अहड़ी नहीं होता है, नहीं उहिणी, ठीक, तो ये बी वाला क्या हो जाएगा इसका करेक्ट हो जाएगा। देखो पढ़ते पढ़ते कुछ चीजें हमको मिलती है हम लोगों को, जैसे थोड़ा बहुत कुछ मिल जाए कोई टॉपिक कोई पॉइंट, तो उसको हमको सोचना चाहिए, खोजना चाहिए कि हाँ ऐसा भी हो सकता है, होगा कि नहीं होगा, क्या इसके लिए तब क्या एग्जैक्ट कहा गया है। जैसे एक स्थिति आती है जब हमें ये ना पता हो कि हम क्या करें और क्या ना करें, तो वह स्थिति किम कर्तव्य विमूढ़ वाली स्थिति आ जाती है, ठीक है। तो ऐसे उत्तरों को खोजना चाहिए, उससे उससे ज्ञान बढ़ता है, उसको खोजोगे तो कुछ और ज्ञान मिल जाएगा। जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ हो, लो, अब सबसे बड़ी समस्या तो हमको ये नहीं समझ में आ रहा है कि जब वह गर्भ से हो ही जाएगा तो कन्या कैसे हो रह जाएगी वो, तो अब कन्या से अब वो किस आधार पे देते हैं, अभी तो मूल साहित्य का विषय है इनके में कि इसको किस तरीके से लोग व्याख्यायित किए हैं, क्या बताए हैं। कन्या पुत्र, कानीन, अवैध पुत्र या कुमारी सुत, इसमें आप क्या उत्तर करना चाहोगे? सभी लोग उत्तर करें, इसमें अपने विवेक से बताएं किसको क्या कहा गया है। बी कहा गया है। हाँ बता तो रहे हैं कि दृढ़, दृढ़ मतलब हम जो कर कह दिए वो वहीं पे रहेगा, प्रतिज्ञा कर लिए ये चीज, तो दृढ़ प्रतिज्ञा थी ना, जब आप देखोगे उसमें लिखा था दृढ़ प्रतिज्ञा, लेकिन वो प्रतिज्ञा कैसी थी, कठोर थी, है, बहुत कठोर भी था। तो भीष्म प्रतिज्ञा अगर कहें, भीष्म प्रतिज्ञा, बड़ा दृढ़ निश्चय, दृढ़ निश्चय या दृढ़ प्रतिज्ञा, वो दोनों का जैसे लगता है कि दोनों का भाव दे रहा है वो, नॉर्मल में अगर समझे तो दोनों का उसमें कोई स्पेसिफिक अंतर हो तो अलग बात है, फिलहाल दृढ़ प्रतिज्ञा जो है वो सही आयोग द्वारा माना गया था, तो बताया मैं। इसके लिए क्या कहोगे, कन्या पुत्र कानीन, उस पुत्र को ना जिसका जन्म गर्भ कन्या के गर्भ से हुआ है, उसको क्या कहोगे? उसके लिए कानीन कहा गया है उत्तर में, आरो आरो में दस में जो उत्तर आया उसमें कानीन कहा गया है, ठीक है। डी, डी कहा गया है, डी कह सकते हो, कुमारी सूत नहीं, ये भी नहीं कहा गया। इसके लिए जो उत्तर दिया गया है उनके द्वारा वह दिया गया है कानीन, तो उनको आप कानीन को समझिए। देखिए कुछ चीजें अपने जब, जब पहली बार आती हैं तो कभी कभी नहीं पचती हैं, तो उसको जब जो ना पचे उसको आप स्क्रीनशॉट लो, उसको खोजो, समझो, मिलाओ, कहीं और भी मिले, नहीं तो फिर हम भी अब हमको लगता है कि नहीं, देखो हमारे सामने जब क्वेश्चन आता है तब हमको दिमाग पे हिट करता है कि हाँ इसके लिए यह होना चाहिए था या इसमें यह विवाद होना चाहिए हो रहा है, तो उसको उसको क्या करते रहना चाहिए और कंफर्म करो। फिलहाल यहाँ पर बी ही दिया गया है कि बी उनके द्वारा माना गया कि नहीं इसको कानून कहेंगे, तो कानून आप भी मान लीजिए, और नहीं मानना है तो कुछ दिन और भी आप भी खोजिए, उसको और कंफर्म कर लीजिए कि नहीं और इसको क्या क्या कह सकते हैं, क्यों यह इसका क्या पैरेलल कुछ और मिल सकता है कि नहीं। ठिकरा, ठिकरा फोड़ना होता था, ठिकरा उठना का अर्थ तो नहीं सुने, ठिकरा उठना कि ठिकरा फोड़ना, फलाने के ऊपर ठिकरा फोड़ देना, किसी के सर झूठा दोष लगाना, उनके ऊपर ठिकरा फूटना होना चाहिए ना, ठिकरा फूटना ऐसा होना चाहिए, उठना नहीं फूटना, ठिकरा फूटना। और जो अभी यह स्लाइड हमारे पास में ए, टाइप होकर के आ रही है, इसको भी अभी हो सकता है कहीं कहीं थोड़ी बहुत एरर भी हो, जैसे अभी देखो यहाँ पर थोड़ा एरर है, तो ऐसे में अभी शुद्ध करने में समय लगेगा। हम्म, अभी आप लोगों का एग्जाम है इसलिए मैं इसको करवा दे रहा हूँ, लेकिन कभी-कभी क्या होता है इसको भी अभी सही करने में समय लगेगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। किसी के सर झूठा दोष लगाना ये हो जाता है, ठीक, झूठा दोष लगाना, ठिकरा फोड़ना, फूटना का ठिकरा फोड़ना का ज्यादा सही है। उलट फेर होना, इसका अर्थ क्या होगा? उलट फेर होना, अभी वैसे संस्कृत वाला तो बहुत चेक हो गया, उसमें तो बहुत कम एरर है, इसमें कहीं कहीं एरर है, यही सब जो एड बी एड डी एड लिखा है सब हटा देंगे, फिर भी हटवा देंगे। करवट लेना, हिंसा होना, अपेक्षा के विरुद्ध काम करना, परिवर्तन होना, इसमें क्या करोगे, क्या करोगे इसके लिए? उलट फेर होना मतलब बहुत परिवर्तन हो जाए, उलट फेर हो गया, ठीक है। अपेक्षा के विरुद्ध काम करना सही नहीं होगा, अपेक्षा के विरुद्ध काम करना ही नहीं है, परिवर्तन होना, उलट फेर कर देना। खाद्य सामग्री जो यात्रा के समय रास्ते में उपभोग के लिए दी जाती है उसको क्या कहेंगे? हम्म, जो रास्ते के लिए मतलब रास्ते में उपयोग के लिए दी जाए, तो पथ में दिया जाए तो पाथेय, ठीक, क्या हो जाए तो उसके लिए पाथेय। कुछ चीजें नहीं मिलती हैं तो उसको नोट करना चाहिए कॉपी पे, जब नहीं मिले कुछ तो। और यही तो है अभ्यास, अभ्यास करने का फल क्या होता है, जब अभ्यास करोगे तो कुछ न कुछ चीजें सब केवल जो आता है बस वही मिल जाए तब क्या है, हाँ? आधी रात, आधी रात का समय क्या हो जाएगा, आधी रात, विभावरी, सरवरी, निशा या निशीथ, जो आधी रात का समय कह रहे हैं, भिनसरा वाला समय नहीं कर रहे हैं, आधी रात, आधी रात को निशीथ कहे हैं। निशा रात्रि के लिए केवल कह देते हैं अक्सर कर करके, केवल रात्रि के लिए सामान्य शब्द में निशा। विभावरी एकदम सुबह सुबह वाली जो रात्रि होती है उसको भी वो लोग बोल देते हैं, फिलहाल यहाँ निशीथ कहे हैं, मध्य आधी रात का समय। प्रत्युत्पन्नमति, यहाँ प्रति लगा है, साफ साफ लगा है प्रति, फिर उत्पन्न तो प्रति उपसर्ग लगेगा, प्रति, क्लियर है, प्रति लगेगा। यथार्थ का विलोम क्या है? यथार्थ, शाश्वत, हम्म, यथार्थ, यथार्थ का विलोम क्या होगा? यथार्थ जो बिल्कुल सही था उसको यथार्थ कहें हम, तो इसको, इसके विलोम को क्या कहेंगे? यथार्थ के विलोम को क्या कहेंगे?
हाँ विभावरी से बीती विभावरी जागरी, रात्रि के ही अर्थ में, हालांकि उसका जब पर्यायवाची आता है विभावरी तो कहते हैं रात्रि ना, रा, रात्रि का ही पर्यायवाची विभावरी होता है, लेकिन उसका उसके उससे सेंस पता चलता है कि इस वाली रात्रि या इतने पहर वाली रात्रि, ऐसा। यथार्थ का क्या होगा? यथार्थ का यथावत, यथावत का क्या कर देंगे? कृत्रिम की आदर्श उचित या अनुचित, उचित अनुचित तो ये दोनों अपने में ही हैं, कट गए। कृत्रिम का क्या होता है? प्राकृतिक, ये भी कट गया। क्या बचा बेटा? आदर्श। क्या बच गया? आदर्श। अब सोचो तो एकदम पता नहीं चल रहा था कि आदर्श होगा कि नहीं होगा, यथार्थ का आदर्श होगा कि नहीं, जिन लोग पता होगा वो तो ठीक है, अदरवाइज ऐसे स्किप वाले से भी कर सकते हैं। उचित का अनुचित वो अलग होता है, प्राकृतिक कृत्रिम वो अलग होता है, तो उससे आप कर सकते हैं, जो बचा उसको कर सकते हैं। नेक्स्ट बताओ, साधु का विलोम क्या होगा? साधुनी, संन्यासी, साध्वी या असाधु। साधु क्या करोगे? असाधु। क्या करोगे? असाधु। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है, समाप्त हो गया क्या है? है श्री गणेश शब्द का विलोम क्या होगा? श्री गणेश का बहुत अच्छा, बहुत अच्छा क्वेश्चन, ये भी बढ़िया क्वेश्चन है। श्री गणेश, श्री पार्वती मत लगा देना, श्री गणेश का श्री सरस्वती ऐसा कुछ नहीं लगाओगे। क्या लगाओगे? इति श्री। श्री गणेश करना, प्रारंभ करना, ठीक, वो स्त्रीलिंग में हो जाता है मेरे लाल। साधु का साध्वी वो स्त्रीलिंग में है, वहां पे क्या दिया था? विलोम। देखो थोड़ा थोड़ा समस्या होता है, थोड़ा थोड़ा। हाँ अब हिंदी पढ़ाएंगे, अब हिंदी पढ़ा ही रहे हैं, और थोड़ा बहुत अगर कहीं सस्पेंशन होगा उसको रिव्यू किया जाएगा, उसको लिया जाएगा। वैसे मैक्सिमम चीजें ऐसा तो है नहीं कि संस्कृत से हिंदी ना बने। इति श्री, श्री गणेश करना मतलब क्या होता है? प्रारंभ करना। इति श्री मतलब समाप्त करना, ऐसा होता है। इति श्री, जब किताब के नीचे देखोगे लास्ट में लिखा होता है इति श्री, ठीक है। हिंदी में बताओ, इसको बताओ सर, नहीं सी ही होगा, ठीक है। इति श्री मतलब समापन का बोध कराता है। तो हिंदी आप हमारे साथ में डेली एक बजे से पढ़िए, संस्कृत आप चार बजे से पढ़िए, साइंस की क्लास अभी साढ़े आठ बजे से चल रही है, रात्रि में आप आठ बजे से पढ़िए। उसके बाद में दो क्लासेस जो दुर्गेश सर लेते हैं, एक, एक साढ़े नौ बजे लेते हैं, एक सात साढ़े छह बजे लेते हैं, क्या उसको भी पढ़िए। ईवीएस पढ़िए, मैथ पढ़िए, सब क्लास पढ़िए फ्री में। इत्यादि शब्द में कौन सी संधि है? इत्यादि में इति धन आदि, ई का य हो गया, ई को यणच संधि से यण हो जाएगा, ठीक है, ई को यण से यण हो जाएगा। तो ये रहा है आज का पूरा का पूरा क्वेश्चन। यहाँ छह नंबर बचा है, पता नहीं कैसे, इसलिए हम सोच रहे थे कहाँ से चला गया। सैंतीस छह, दो क्वेश्चन लग रहा है उल्टा है, इसके बाद दो क्वेश्चन कहीं से वो बच गया, बस इसी तक फाइनल था। तो आज के क्लास आप लोगों को कैसे लगे आप लोग जरूर बताइएगा। क्वेश्चन जो भी महत्वपूर्ण रहे हैं मैं बताया हूं, एक आध क्वेश्चन जिसको रिव्यू किया जा सकता है, जैसे अप्रमाणिक वाला रिव्यू किया जा सकता है, तो उसको आप जरूर देखिएगा, ठीक है।
कभी हमको, हम तो ऐसे जब पढ़ते हैं, किताब उठाते हैं, याद आता है तो कुछ पढ़ते हैं तो उसमें सोचते हैं, समझते हैं कि नहीं इसका यह नहीं यह होगा, और वो भी देख लेते हैं। जैसे अभी अभी देखिए हम दिमाग में हमारे आ गया कि जब कोई बोला कि राष्ट्रगान के लिए, तो हम बिल्कुल अच्छे से लाइन हमको याद था, हम पढ़े थे, इतना याद था, और ये इसमें लिखा है साफ साफ क्या कि भारत में जिस प्रकार राज्यों के लिए नीति निर्देशक तत्व हैं, उसी प्रकार नागरिकों के लिए मौलिक कर्तव्य हैं। दोनों का पालन स्वेच्छा पर निर्भर है, उसके लिए कोई विधिक बाध्यता नहीं है। यदि कोई नागरिक मौलिक कर्तव्य का पालन नहीं करता है तो उसे किसी दंड से दंडित नहीं किया जा सकता है। एमसी मेहता बनाम भारत संघ के मामले में उच्चतम न्यायालय द्वारा यह कहा गया है कि संविधान के अनुच्छेद इक्यावन क खंड छह के अंतर्गत केंद्र सरकार का यह कर्तव्य है कि वह देश की शिक्षण संस्थाओं को सप्ताह में एक घंटे पर्यावरण संरक्षण की शिक्षा देने का निर्देश दे। अंततः इस परिप्रेक्ष्य में गांधी जी का अधोलिखित कथन हमें मूल कर्तव्य के प्रति समर्पित करता है। क्या यही यही बात ही बहुत जबरदस्ती जिसकी वजह से हमको करना चाहिए, जो आता है कि अधिकार का स्रोत कर्तव्य है। यदि हम अपने कर्तव्यों का पालन करें तो अधिकारों को खोजने हमें दूर नहीं जाना पड़ेगा। यदि अपने कर्तव्यों को पूरा करें, यदि अपने कर्तव्यों को पूरा करे बगैर ही हम अधिकारों के पीछे भागेंगे तो वह छलावे की तरह हमसे दूर रहेंगे। जितना हम उनका पीछा करेंगे वह उतना ही और दूर उड़ते जाएंगे। जिन अधिकारों के हम पात्र होना चाहते हैं तथा जिन्हें हम सुरक्षित करना चाहते हैं वे सभी अच्छी तरह निभाए गए कर्तव्य से प्राप्त होते हैं। यही मैं बार बार बोलता हूं, यही मैं बार बार बोलता हूं कि आप लोगों को कर्तव्य ध्यान देना चाहिए, राइट नहीं। हम फलाने के साथ फलाने के साथ फलाने का पाणी ग्रहण संस्कार हो गया तो फलाने वहां गईन तो इनकर आधी संपत्ति उनकर होवे के चाहिए, इन फलाने उनका वाइफ हैं, यह बदे इनके इतना इतना सर्विस यहाँ मिलना चाहिए। हम यहाँ पे आए हैं, हमारा ये अधिकार है कि हम यहाँ पे रहेंगे, हम भले से नैहरे लेके जाएंगे सारा सामान। तब भाई अब सब कुछ राइट है बताओगे, कर्तव्य क्या है ये तो नहीं है तुम्हारे पास। कर्तव्य की शिक्षा लेके कोई नहीं आ रहा है, सब केवल राइट लेकर के आ रहे हैं। इसी में क्या हो रहा है, सभी जगह तोड़ी तोड़ा, रगड़ी रगड़ा, मारी मारा, सब इसी में हो रहा है। ठीक है, तो उसको कम से कम आप लोग कर्तव्य को ध्यान दो। साइंस की क्लास दोपहर में करना है तो साइंस की क्लास अगर दोपहर में हो जाएगी तो दोपहर में कौन रहेगा? दोपहर वाले तो क्लास आप लोग करें, शाम को ले जाओ, शाम को हम क्लास कम लेते हैं तो आ, वो साइंस की क्लास साढ़े आठ बजे लग गई है। वैसे आप लोग का अगर रिक्वेस्ट पड़ गया है तो उसको देखा जाएगा, थोड़ा सा भी ठंड की कंडीशन चल रही है, अदरवाइज दस बजे ग्यारह बजे वाले में देख लिया जाएगा कि अगर खाली रहेगा तो उसमें आ जाएगा। ठीक है, अच्छी बात है। वैसे साइंस की क्लास अब जो है धीरे धीरे लोग देखना स्टार्ट किए हैं, शुरू में तो कम ही थे, दो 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 क्लास में कम बच्चे थे, तीसरी क्लास में कुछ बच्चे अब बढ़े हैं, अब साइंस की क्लास में भी बच्चे अब धीरे धीरे आ रहे हैं, उनको पता नहीं था। तो आप सभी लोग आठ बजे साढ़े आठ बजे रात में साइंस पढ़ सकते हैं। हाँ, नैहरे जाना है वाला गाना सुना दो। उठा वरनी भाग जल्दी तो है नैहरे जाना है, यही वाला। चलो ठीक है, तो अभी के लिए बस क्लास इतना ही। सभी लोग शेयर नहीं करते हो जिसके कारण सभी लोगों तक पहुंच नहीं पाता है।
ठीक है, गाना सुना देंगे कि शोक के मोह में। हम्म, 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 हम्म। चलो अभी कुछ देखते हैं, ध्यान कहीं कहीं बटा होता है ना, इसलिए नहीं गा पाते हैं। गाने के लिए मन प्रसन्न होना चाहिए। अभी यात्रा से तुरंत आए, इसलिए देखो आज पाँच मिनट क्लास लेट स्टार्ट हुआ है। ठीक है, तो हम आगे बताएंगे आप लोगों को। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अभी चार बजे क्लास में मिलेंगे। ठीक है, आप लोग आइए संस्कृत क्लास में, संस्कृत क्लास बहुत अच्छा चल रही है, संस्कृत क्लास पढ़ लीजिए हमारे साथ, supertet के लिए पढ़ लीजिए। ठीक है, तो उसमें गाना सुना देंगे। तो thanks for watching.